हेलो गैस कैसे है आप सब लोग हमारा हाल तो बुरा है क्योंकि हम इतना उच्छा पाहर चल के आया है इतना मुश्किल होता है पाहर का लाइफ लेकिन मैं पहले भी बोला है कि इसका इंवाइडमेंट बहुत ही अच्छा है बहुत खुब सिरत है और अभी तो गर्मी का मौसम है इसे लिए थोरा प्रोब्लम होता है लेकिन जब ठंडे सर्दी का मौसम होता है थंड़ होता है तो बहुत अच्छा लगते है तो आप लोग भी आईए पाहर जाहिए घूमिए देखिए ओ नेचरल एंवाइडमेंट में जो होता है और बहुत ही ब्यूटिफुल होता है उसको एंजाई कीजिए और करने क्या है दो दिन का तो बात है क्यों बोलता है ना दिल है जीने का है चार दिन तो जीने है तो खोल के जिए हो पुरा एंजाई करो अपना आसपस देखो शाफ रखो खुद भी शुरक्षित रखो और जब को शाफ खातो है ना मैं नो को क्या है मुझक बोला यह तिन नंबर मत गडिया शांति नेगर लेकिन हम लोग अभी जाहापर है वो बहुत उच्छा पाहर है नहीं कहा हम लोग लोग अबर भरत है यह जीमाला पर बद थे बोलना चाहते है और कुस नहीं और कुस नहीं किया कितना गर्मे है गर्मे आज इतना धूम निकला है उपर से तुना हाइड है और जब आप लोग इदर आएंगे ना घुमने के लिए तब आपको पता से लेगा कितना मुश्किल होता है पाहर मेरे लेकिन पाहर का जाएंबाइरनमेंट है और बहुत खुब से रधे तो इतना देर चलने के बाद हम लोग थर रेस्ट के लिए दर रुका है तो देखें ना क्या चीनारी है क्या ब्यूटिफल नजारा है सिर्फ इसका एंज्याइग करना चाहिए करें देखें कितना अच्छ ग्रीन ग्रीन चीनरी होता है जो ट्रींजे तो बहुत अच्छा लगता है वह सिर्फ उटने में दिकत होता है लेकिन बाकी सब मुझे बहुत यह च्छा लगता यह पहर का इंविलिनमेंट और जो पानी मिलता है न अिया ओट तो कहिपर वितना अंच्छा पानी नहीं मिलता जो पाहर का पानी होता है बहुत या छा ठ ठंडर ठंडरा पानी होता है तो गूमिए आप लोगे की पास में तो पाहर उदर जाए गूमिए एंजञे कीजिए और शुरक्षित रिखिया है